खंडवा सहित प्रदेश में कहीं भी किसी तरह के कंस्ट्रक्शन के काम के लिए संपर्क करें। गुरु कृपा कंस्ट्रक्शन, बड़ा मम चौराहा, खंडवा। मध्य प्रदेश के खंडवा के मोघट थाने के अंतर्गत आने वाले शनि मंदिर रोड पर धनगर मोहल्ले में कल रात को अज्ञात लोगों ने एक बाइक को जला दिया था। बाइक पंधाना के युवक की थी, जिसका नाम रामेश्वर बताया जा रहा है। आपको बता दें, इस आगजनी को लेकर मोघट थाने की टीम ने पवन यादव नाम के एक युवक को गिरफ्तार किया है और पुलिस के अनुसार मोहन योगी और विशाल माली नाम के दो युवक इस मामले में अभी फरार हैं, जिनकी गिरफ्तारी बाकी है। कहानी जो निकल कर आई है वो बेहद इंटरेस्टिंग निकल कर आई है। दरअसल आपको बता दें, रामेश्वर जो इस मोहल्ले में किराए पर रहता है, उसने मोहल्ले की एक लड़की को पटा रखा है, यानी उसकी गर्लफ्रेंड मोहल्ले की एक लड़की है। और मोहन योगी, विशाल माली, पवन यादव, इन तीनों को यह बात पसंद नहीं थी कि उनकी मोहल्ले की लड़की को बाहर का कोई लड़का सेट कर लेगा, यानी उसे गर्लफ्रेंड बना लेगा। इस बात से वह बहुत नाराज थे और अंदर ही अंदर प्लानिंग कर रहे थे। कल रात को मौका पाकर तीनों ने रामेश्वर की बाइक को जला दिया और मौके से फरार हो गए। आपको बता दें, घटना के बाद पुलिस की टीम रात को ही काम में लग गई थी। सीसीटीवी फुटेज चेक किए गए थे, जिसमें ये तीनों पुलिस के अनुसार दिखाई दिए, जिसके पश्चात पवन यादव को अभिरक्षा में लिया गया और उसने अपना गुनाह कबूल कर लिया, ऐसा पुलिस ने बताया। पुलिस के बताए अनुसार यह कहानी बहुत रोचक है कि जो उनके मोहल्ले की लड़की है उसे बाहर का लड़का गर्लफ्रेंड कैसे बना सकता है, उससे कैसे दोस्ती कर सकता है, इस बात को लेकर वह बेहद नाराज थे, ऐसा पुलिस ने बताया। पुलिस के अनुसार फिलहाल पवन यादव गिरफ्तार कर लिया गया है और मोहन योगी, विशाल माली को जल्द गिरफ्तार कर लिया जाएगा। वहीं रामेश्वर अपनी बाइक जलने से दुखी है। आपको बता दें, जैसा कि पुलिस के हमारे सोर्स ने बताया कि जब रामेश्वर अपनी इस बाइक पर उस मोहल्ले की लड़की को घुमाने जाता था, तब इन लड़कों को बहुत गुस्सा आता था और कहीं ना कहीं रामेश्वर पर उनकी खींच थी और उन्होंने बाइक जलाकर अपनी खींच निकाली, अपना गुस्सा निकाला। अगर बात करें तो ये बहुत गलत है, इन लोगों को ऐसा नहीं करना चाहिए था। आपको बता दें कि अगर उन्हें दिक्कत भी थी तो लड़की के पेरेंट्स से बोल के समझाइश देते।